नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। पौष माह में शुक्ल पक्ष की एकादशी को Paush putrada ekadashi कहा जाता है। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा उपासना की जाती है। इस व्रत के पुण्य प्रताप से दंपत्ति को संतान की प्राप्ति होती है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2023 में Paush putrada ekadashi कब है, दिन व दिनांक क्या रहेंगी, एकादशी की तिथि क्या रहेगी, व्रत की विधि क्या है और क्या रहेगा पारण का समय। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी एकादशी एवं प्रदोष व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। एकादशी व्रत की शुरुआत दशमी तिथि से हो जाती है। दशमी तिथि के दिन व्रती को लहसुन, प्याज और तामसिक भोजन का परित्याग कर देना चाहिए। निशा काल में भूमि पर शयन करना चाहिए। एकादशी को ब्रह्म बेला में उठकर सर्वप्रथम अपने आराध्य देव को स्मरण करें और प्रणाम करना चाहिए। इसके बाद स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। गंगा जल युक्त पानी से स्नान करें। उसके बाद आचमन कर व्रत करने का संकल्प ले। अब भगवान भास्कर को जल का अर्घ दे। उसके बाद भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा फल, फूल, दूध, दही, पंचामृत, कुमकुम, धूप, दीप आदि से करें। दिन भर उपवास रखें। व्रती चाहे तो दिन में एक बार फल और पानी ग्रहण कर सकता है। शाम को आरती प्रार्थना के बाद फलाहार करें। अगले दिन पूजा पाठ संपन्न करने के पश्चात द्वादशी तिथि पर व्रत का पारण करें। Paush putrada ekadashi साल 2023 में 2 जनवरी 2023 दिन सोमवार को है। पारण यानी व्रत तोड़ने का दिन रहेगा 3 जनवरी की सुबह सात बजकर चौदह मिनट से नौ बजकर उन्नीस मिनट तक। वहीं पारण तिथि के दिन द्वादशी समाप्त होने का समय रहेगा रात के दस बजकर एक मिनट पर। एकादशी तिथि का प्रारंभ होगा 1 जनवरी की शाम सात बजकर ग्यारह मिनट पर और समाप्ति होगी 2 जनवरी की रात आठ बजकर तेईस मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।